नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नौ मई से बीस मई तूला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आपका भाग अब पलट चुका है अब भागवान भोले नात आपका नसीब अपने हाथों से लिख चुके हैं जी हाँ दोस्तों आप लोगों को जिस परकार से समस्याओं का शामना करना पड़ रहा था जिन कठनाईयों का जिन परसितियों का शामना करना पड़ रह क्योंकि महादेव अपने हाथों से आपकी रासी वालों का भाग लिख चुके हैं। कि महादेव किस परकार आपके जीवन की काया पलटने वाला है। किस परकार भोलेनात आपके जीवन की रूप रेखा बदल कर रख देंगे। कि बीजिनस और वैपार के सा रहेगा और स्वास्ते की महत्वपून जानकारी इस वीडियो में देंगे। और साथ में बताएंगे कि आपका सुबरंग और सुबरंग के क्या है। दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको गुपा भी बताएंगे। जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना शके। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है। अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें। साथ में नौटिफिकरशन बैल को दबा दें। जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुश के। तो चलि दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं चानक निति ज्ञान के बारे में दोस्तों आचार चानक जी कहते हैं कि खुद को अपनी नजरों में गिराना छोड़ दो जब लोग तुम्हें ना समझे तो उन्हें समझाना छोड़ दो इसी के साथ अपनी आदतों के अनुसार चलनने में इतनी गलतिया नहीं होती जितनी की संसार को ध्यान और संकोश रख कर चलने में होती है इसी के साथ चेहरे की हासी से अपने कास्टों को छुपाओ और बहुत कुछ बोलो लेकिन अपने रहास किसी को मत बताओ जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज आपका भाग आपको कोई महतपुन उपलवदी देने वाला है इसमें आर्थी इस्ती भी बहुत ही बेहतर रहेगी अता समय का उचित सदुपियोग करें घर में भी अनुसासन तथा व्यवस्था बनाए रखने में आपका महतपुन योगदान रहेगा दोस्तों आज भागवान का आसिरवाद आपके बनी हुए है आपको भी काम करेंगे तो आपको अवसी सफलता मिलेंगे दिन की सुरवाद बहुत ही सुकुन भरी रहेगी कोई सुब समचार मिलने से मन परशन रहेगा घर को शवारने के लिए नई वस्तियों की खरिदारी ह होगी समारों में जाने का भी मोका मिलेगा दिन चारिया में कुछ आचानक बदलाब होगे जो कि सकारत में भी रहेंगे दोस्तों आपको पिछले अच्छे कर्व परदान होने के कारण भागवान का आसिरवाद आपके बना हुए है आज आप कोई दी शुब काम करेंगे त जिसके करण दोस्तों आपके घर परिवार में खुसियों वरा बतावरन रहेगा भावकता के वज़ा बहवारे नजरिया रखें करवी लोगों के साथ किसी खास मुद्य पर गंबीर और फाइदेमन विचार विमर्स होगा युवां को केरेयर समन्दी अच्छी जनकारी भी की हासिल होगी दोस्तों समाजी गत्वा सोसाइटी समंधी गतिविधियों में भी आपका योगदान देने से कोई बहतरिन अनुभव मिलेंगे परतिष्टा बढ़ेगी महत्पुन काम पूरा होने से उमीद और आसाहें सफल रहेंगे किसी समारों में जाने का भी अबसर भ नहीं हासिल होगा अपने व्यक्तिगत कारियों को पूरा करने में ही अपना ध्यान दें आज आकरेन ही कुछ आपसी मद्भेद हो सकते हैं दोस्तों इस समय भाई बहुना से अपने रिस्तों को बहुत अधिक सम्हाल कर रखें किसी आर्थी मदद करने की वजह से आपका काध होने जैसी इसती दूर रहें दोस्तों अस्तावधान रहें कि कोई गलती जनकारी आपको भिम्रित कर सकती है अपने कार सेलीवा योजनाव को वेश्तित रूप से संपर्ण करने का प्रयाश करें जल्दवाजी के चकर में आप कुछ काम अधूरी भी छोड़ सकते हैं इसलिए कभी भी दोस्तों जल्दवाजी न करें दोस्तों इस समेरे स्कदारों से समंदी कुछ पूराने वाद वाद विवार उच सकते हैं ऑन्तों हर समस्या का समाधन बहुत ही वहवार पुसल तरीके से करें पैसे कि लेन देन समंदी को भी उधारी करنا नुक्साय दायक रहेगा दूस्तों किसी परकार की भी बात विबात की सिती में ना उल जाएं दूसरों के मामले में हस्तेशे भी ना करें और छेतरों में वैस्ता के साथ साथ घर की वैस्ता बनाए रखने में भी ध्यान रखें परिवार वालों की नाराज़गी हो सकती है दूस्तों वैब सा बिदियों में भी आपका बहत्रिन मुनापा होने की संभावना है। दोस्तों आज व्यवसा समन्दी गर्टि विद्यों में मेहनत करनी पड़ेगी। परतिस्पर्दा का भी सामना करना पड़ेगा। मुश्किल समय में किसी योग वेक्ति की सलहा लेना उचित रहेगा। दो इसलिए प्रयासा दरें दोस्तों आपको अवसी सफलता मिलेंगे वेवसाई गतिविदिये में सुधार समंधी योजनापर अनुभवी इंसान का मारदर्सन मिलेगा पावले डिलिंग और एड़वार्टाजमेंट से समंधी कामा में ज्यादा से ज्यादा ध्यान दें क्योंक दोस्तों वेवसाई में वहतनी ओडर हासिल होंगे किस राजनती अत्वा अनुभी व्यक्तिक की सला वा मदद आपके वेवसाई को नई दिशा परदान करेगी दोस्तों आज आपकी भागी की रेखा साब दिखाई दे रहा है वेवसाई की विस्ता समंधी जो आपने योज ऐसर मिलेंगे तो इसतों पत्नी एक दूसरे के भावनाए को शमान करें परिवर के साथ-साथ किसी धार्विस अनुभी अनुस्थान जाने का भी अवसर मीलेगा दोस्तों आज आज आपके घर में शुखनामा महौल रहेगा आचाने किसी पुराने मित्र के मुलकाथ से सु समस्या बढ़ सकती है लापारवाय ना करें तदा दिन्चारिया ववेस्थित रखें आपका स्वास्त ठीक रहेगा अपने अंदर ना उपसन न दें दोस्तों आज आपको अते दिक कारपार की वज़े से ठकान और कमजोरी हावी रहेंगे सबके साथ अपना भी ध्यान रखन जरूरी है तो आपके उपाय के बारे में दोस्तों आपकी तरकी को देखकर कोई सत्रू आपको परेशान कर रहा है अधी आपका कोई सत्रू है जिसके करण आपको वेवज़ा ही परेशान का सामना करना पड़ रहा है तो दोस्तों उससे छुटकरा पाने के लिए एक भोज पत्र लें उस पर लाल चंदन से अपने सत्रू का नाम लिखकर उस भोज़ पत्र को एक सहत के डिब्बे में धिंगो कर रख दें आपका सत्रू अपने आप सांत हो जाएगा दोस्ता आपकी भी सत्रू है और आपको परेशान कर रहे हैं तो दोस्तों यह उपाय जरू करें आ सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कॉमेंट बॉक्स में जय महाकाल जडूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जडूर करें धन्यवाद